Hello guys, welcome to another video. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा डीआईवाई जिससे कि आप होने वाले हो बहुत ही ज़्यादा गोरी। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है स्किन को सबसे फास्ट वाइटन बनाने के लिए। अगर आपकी स्किन बेजान हो चुकी है, बिल्कुल डलनेस आ चुकी है और झुर्रियाँ, फाइन लाइंस या स्किन रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको आ चुकी है तो ये रेमेडी आपका रंग निखारने के साथ साथ आपकी सारी स्किन प्रॉब्लम को दूर कर देगा। और सबसे खास बात यह है कि आपका स्किन टाइप चाहे कुछ भी हो, ऑयली, नॉर्मल और dry, whatever skin combination you have, ये हर स्किन टाइप के लिए बिल्कुल सूटेबल है। So let's get started. तो स्किन वाइटनिंग प्रोसेस को मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूंगी। फर्स्ट है स्क्रबिंग एंड सेकंड है अप्लाइंग वाइटनिंग मास्क। तो सबसे पहले हम स्क्रब प्रिपेयर करेंगे। इसके लिए हम एक ऑरेंज लेंगे और इसको बीच में से काट लेंगे। अब ऑरेंज का एक पार्ट लेंगे और इसको स्क्वीज करके इसका जूस निकाल लेंगे। अब एक बाउल में तीन टेबलस्पून ऑरेंज जूस लेंगे, वन टेबलस्पून इसमें शुगर ऐड करेंगे, उसके बाद टू टेबलस्पून हनी। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को प्रॉपरली मिक्स कर लें। इसे तब तक मिक्स करते रहिए जब तक कि शुगर पूरी तरह से इसमें मेल्ट ना हो जाए। अब स्क्रबिंग के लिए आपको चाहिए हाफ लेमन। इस लेमन को मिक्सचर में डिप करके अपनी स्किन को स्क्रब करेंगे। इसे आप अपनी बॉडी या फेस कहीं पर भी अप्लाई कर सकती हैं जहां पर भी आप स्किन वाइटनिंग चाहती हैं। अब अपनी क्लीन स्किन पर इसे पाँच से दस मिनट के लिए स्क्रब करेंगे। इस स्क्रब को बनाने के लिए हमने ऑरेंज और लेमन का इस्तेमाल किया है। इन दोनों में ही भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो स्किन सेल्स डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसके साथ ही इन दोनों में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि नेचुरली डार्क स्किन को लाइटन और ब्राइटन करता है। इसमें हमने शुगर का यूज किया है। शुगर में ग्लाइकोलिक एसिड होता है जो सन डैमेज और एजिंग स्किन को बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट करता है और शुगर के छोटे छोटे दाने स्किन को बहुत अच्छे तरीके से एक्सफोलिएट भी करते हैं। और इसमें हमने हनी डाला है। हनी की एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज स्किन के एजिंग प्रोसेस को स्लो डाउन करता है। हनी सनबर्न स्किन टैनिंग को क्लियर करता है। हमारी डल और डैमेज स्किन को रिपेयर करके स्किन को ब्राइटन अप करता है। तो पाँच से दस मिनट स्क्रबिंग के बाद अपनी स्किन को नॉर्मल वाटर से वॉश करके पोंछ लीजिए। अब स्किन वाइटनिंग मास्क बनाने के लिए हम लेंगे ऑरेंज का दूसरा भाग और इसको भी स्क्वीज करके इसका पूरा का पूरा जूस निकाल लेंगे। अब टू टेबलस्पून बेसन एक बोल में लेंगे। इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे one tablespoon honey, one tablespoon yogurt यानी कि दही, एक चुटकी हल्दी और ये ऑरेंज जूस इसमें डाल दीजिए। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक फाइन सा पेस्ट बना लीजिए। स्क्रबिंग के बाद इस मास्क की थिक लेयर अपने स्किन पे अप्लाई करेंगे। इस मास्क के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं दोस्तों, सारी हर्बल चीज़ें इसमें इस्तेमाल की हुई है। अगर आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करना शुरू करेंगे ना तो उसके बाद में आपको स्किन वाइटनिंग के लिए दूसरी कोई रेमेडी यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे आपकी टैनिंग की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, आपका एजिंग प्रोसेस स्लो डाउन हो जाता है, यानी कि रिंकल्स, फाइन लाइंस आपको देर से आती हैं, आपकी डेड लेयर को ये पूरी तरह से हटा देता है और आपकी स्किन को अंदर से निखार करके ग्लो लेके आता है। इस मास्क को लगाने के बाद 30 से 40 मिनट के लिए स्किन पर ऐसे ही छोड़ दीजिए ताकि सारी चीज़ें स्किन में अच्छे से ऑब्जॉर्व हो जाएं। और जब ये ड्राई हो जाए 30-40 मिनट बाद इसे मसाज करते हुए स्किन को क्लीन कर लीजिए और पहली एप्लीकेशन के बाद ही आप इसके जादुई डिफरेंस देख पाएंगे। और अगर आपको मेरी स्किन वाइटनिंग रेमेडी अच्छी लगी है तो इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है। वीडियो को आप अपने आसपास शेयर भी कर सकती हैं। और अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबाइए मेरे सभी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए। फिर मिलूंगी एक अच्छे से कंटेंट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.